हाई मेरे नाम है शारीब और आप देख रहे हैं कम्माल की गैजट्स और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा हुआ भी के रिसेंटली लॉन फोन ओनर व्यू 10 के बारे में हैं इसकी खासियत विल इसमें है अर्टिफिशल इंचेलिजेंस पावर सीपी यू विल आई न वीडियो में ओनर व्यू 10 का ओवर्वियू मैंने दिया था लेकिन मुझे आप लोगों में से कुछ लोगों के कॉमेंट्स मिले और मैसेजेज मुझे मिले कि मैं अपना ओपीनियन जो है वो और व्यू 10 के बारे में भी शेयर करूं और आप बढ़ने से पहले अगर आप हमारी चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो कंसरे करें इसे सब्सक्राइब करने का क्योंकि मैं लेकर करके आता हूं इसी तरह के टेक रिलेटेड वीडियो तो इसकी प्राइसिंग से विल इसकी प्राइसिंग जो है जैसे कहम पर यह कंपीट करता है सीधे सीधे वन प्लस 5T से इसके अलावा जो सामसंग का रिसेंटली फोन लॉंच हुआ है गैलेक्जी 8 प्लस एलजी जी सिक्स मी मिक्स टू और नोक्या एट जैसे फोन से यह कंपीट करता है तो अगर आप एक कंपारशन वीडियो में इन की तो यहां पर आपको मिलती 5.99 इंच की फुल एजडी प्लस IPS LCD स्क्रीन विट 18 इस्टू 9 अस्पेक्ट रेशियो राइम यहां पर आपको मिलते 6GB की इंटल मेमरी आपको देखने को मिलती है 128GB की कैमरा के गर बात करूं तो चुकि dual camera का का रेज सा भी चला हुआ है तो विल जैसे कि मैंने introduction के time भी बताया था कि इसी processor के बारे में Huawei बता रहा है कि Green 970 जो है artificial intelligence powered तो यह CPU क्या क्या करती है विल इसके बारे में जब मैं इस device के pros के बारे में बात करूंगा तो वहां पर मैं आपको थोड़ी डिटेल इसकी बताऊंगा GPU यहाँ पर आपको मिलती है Mali G72 MP12, battery capacity यहाँ पर आपको देखने को मिलती है 3750 million power की और यह आता है Android Oreo after the box तो अब बात करते हैं इस phone के कुछ खास features के मतलब इसके pros के बारे में कि क्या ऐसे चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलती है जिसकी वज़ा से आपको इस phone को consider करना चाहिए तो सबसे पहले आती है इसकी performance, well Kirin 970 के performance जो है वो almost equivalent है Snapdragon 835 के विल यह बराबर तो नहीं है Snapdragon 835 के, इसलिए मैंने कहा कि यह almost equivalent है Snapdragon 835 के performance की इसके लावा जैसे कि मैंने पहले बताया कि यह जो processor है वो है artificial intelligence powered तो विल यह करता क्या क्या है तो सबसे पहली बात इस processor की है वो यह कि इस phone को slow नहीं होने देता है हलाकि मैंने कहा कि यह phone की performance overall यह almost equivalent Snapdragon 835 वाले performance की लेकिन यह जो है आप unless until इसको side by side compare नहीं करें तब तक आपको इसका जो difference है वो पता भी नहीं चलेगा क्योंकि इसका जो artificial intelligence इसकी CPU की वो इस phone को काफी smooth बनाये रखता है इसका जो performance है वो काफी buttery smooth है और कोई lag वगर आपको देखने को नहीं मिलता है वैसा तो यह जो है वी इसकी artificial intelligence का एक कमाल है इसके लावब इसका जो artificial intelligence है वो इसके camera में आपको देखने को मिलता है इसका camera जो है आपका object उसको detect कर लेता है कि यह कोई food है या कोई flower है या फिर कोई भी चीज हो उसको यह detect कर लेता है और उससे इसाप से आपके camera के adjustment को यह set कर देता है automatically इसके लावब facial recognition का एक यहाँ पर भी आपको feature देखने को मिलता है जैसे OnePlus 5T में हमको देखने को मिलता है तो facial recognition को जो वो है इसका artificial intelligence पो recognize करता है और आपको notification वगरा को दिखाना है या आपको नहीं दिखाना है वो सारी चीज़ें यहाँ पर यह handle कर सकता है इसके लाव बचाता है तो विल यह कुछ सारी features हैं जो आपको इसको artificial intelligence में देखने को मिलती है और जैसे कि Huawei ने अपने launch वाले event में कहा था कि धिरी धिरी करके और भी बहुत सारे software updates के थूरू और और चीज़ों में आप जो है वो इसका इसका इस्तमाल कर पाएंगे तो विल इस रियली करके smartphone से omit होते चले जा रहे हैं और मुझे लगता है कि Xiaomi के बाद Huawei एक लौता एक जो manufacturer है वो इस dying species को बचा कर रखे हुए हैं इसके लावा यहां पर headphone jack आपको देखने को मिलता है वेल camera के बात करें तो इसका overall camera performance काफी अच्छा है रियर के साइड में जो camera है वो आपको dual camera क camera है उसमें हलाकि single ही camera दिया गया है जो कि है सिर्फ 13MP का लेकिन उसके बावजूद भी आप front camera से भी जो है वो portraits ले सकते हैं तो विल इस price point पे और कोई दूसरा ऐसा phone नहीं है अटलिस मेरी knowledge में जो की front camera से भी portrait ले सकता हो तो विल विच इस नाइस तिंग अगर आप portrait में interested ह तो आप इस phone को consider कर सकते हैं इसके लावब एक और feature आपको इसके camera में देखने को मिलता है वो यह कि photo लेने के बाद आप जो है अपने photo का जो background है उसके blur को आप जो है वो adjust कर सकते हैं कितना घटाना है या कितना बढ़ाना या कितना रखना है उसको यह आप इसमें manage कर सकते ह जैसा है कि हमने galaxy note 8 में भी देखने को मिला था तो विल विच इस तिंग अगर आपको portrait में बहुत जाद आप दिल्चस्पी रखते हैं तो विल इस price point पर आप इस phone के साथ में जा सकते हैं अब बात कर लेते कुछ cons के बारे में क्योंकि मैंने पहले भी वीडियो बताया है कि कभी कुछ नए design को देने के लिए कुछ पराने design को हटाना पड़ता है और कभी कुछ नए features को देने के लिए कुछ पराने features जो हटाने पड़ते हैं तो इस वजह से कुछ चीज़ें जो है वो यहां पर भी आपको different देखने को मिलती है जैसे कि यहां पर आपको 2K resolution वाला display को नहीं मिलता है चुकि यह phone जो है वो Honor 8 Pro का ही successor है ऐसा माना जा रहा है तो चुकि Honor 8 Pro में आपको 2K resolution वाल डिस्पले देखने को मिला था और उसके साथ Huawei ने एक virtual reality का headset भी box में free दिया था हलाकि इसको quality बहुत अच्छी नहीं थे बट फिर भी उन्होंने दिया था इसके ला यहां पर आपको IP rating भी देखने को नहीं मिलते हैं क्योंकि मुझे लगता है कि 30,000 के price bracket में OIS और IP rating वगरा यह सारी चीज़े तो होनी ही चाहिए तो यह थे इसके कुछ cons but the ultimate question इसके क्या आपको यह phone खरीदना चाहिए well अगर आप interested है नए ने features को use करने में और जो नए ने technologies आ रही है उन सारी चीज़े में अगर आप interest रखते हैं तो इसका जो neural engine यहां पर दिया गया है इसके CPU में तो यह इस phone को सबसे interesting बनाता है क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि इसका जो artificial intelligence powered CPU है वो कुछ जो काम कर सकता है उसके बारे मैंने आपको बताया तो अगर आप उन सारी चीज़े में interest रखते हैं तो फिर आप इस phone के साथ में जा सकते हैं और मेरा ख्याल है कि इस phone को आपको ए 33,000 रुपीज तक मतलब कि इस phone से almost 3000 रुपीज जादा तो आपको जाना चाहिए OnePlus 5T के साथ में लेकिन अगर आप बचाना चाहते हैं 2-3,000 रुपए तो विल आप चाह सकते हैं Honor View 10 के बारे में I hope कि आप disappoint नहीं होंगे और इन मोबाइल्स की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिये गए हैं तो आप हमारे दिये गए लिंक का इस्तमाल करें सो आज के लिए फ्रिंस बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करिए शेर करिए अपने दोस्तों के साथ में फालो करिए हमें Facebook, Twitter and Instagram पे और सब्सक्राइब करिए हमारे YouTube चैनल को और अगर आपके हैं कोई suggestion तो आप नीचे comment section में हमें ज़रू बताईए और हम कोशिश करेंगे उसको follow करने की सो हम मिलते हैं हमारे एगली वीडियो में until then take care